expression for drift velocity drift velocity क्या velocity है इसको एक बार देखते हैं अब हम क्या करने वाले हैं देखो अब suppose ये आपके पास एक conductor है ये आपके पास एक conductor है क्योंकि random motion में electrons होते हैं तो random motion में current तो contribute करते हैं तो हम क्या करेंगे यहां पर लगाएंगे एक battery battery का plus minus तो ये plus तो ये plus ये minus तो ये minus तो electric field generate हो जाएगा from plus से minus electric field generate हो गया ठीक या थक तो इसके अंदर electric field generate हो गया इसके अंदर तो यो electron है इसके अंदर it will experience a force in the direction opposite to the electric field क्योंकि electric field की opposite move करता है electron सबको मालूम है और कितनी force से move करता है force experience क्या होती है mass into acceleration sorry force experience is equal to q times e का formula electrostats में किया था f is equal to q e तो force experience will be equal to minus charge कितना e into electric field minus sign क्या शो कर रहा है minus sign ये शो कर रहा है कि अगर electric vector form में लिखा है electric field अगर मेरी तरफ है तो force experience opposite है electric field अगर मेरी तरफ है तो force experience opposite है तो दोनों के direction में क्या फरक है minus का फरक है को डाउट इसमें पॉंट सम्झवाया है यह तक तो ये value आजाएगी आपके पास तो अगर मैं ये पूछूँ कि acceleration कितनी experience कर रहा है तो acceleration का formula क्या होगा force divided by mass तो acceleration vector is minus e e divided by mass ये point क्लियर है यह तक तो acceleration vector आ गया अब क्योंकि हर electron को electric field सबको same मिल रहे mass of electron सेम है electron का charge सब पे same है तो acceleration experience सभी electron की same है ये वी clear हो गया तो acceleration सभी को same मिलेगी इसका मज़ब यह पक्की होगी कि electron accelerate करेगा और direction सभी electron की सेम होगी या वो random motion में नहीं रहेंगे अब जब electron चलेगा अब एक आज electron तो है नहीं metal या conductor के अंदर 10 raise to power 28 electrons होते हैं 1 meter cube में सिरफ 10 की power 28 बहुत zeros होती है इतने electron होते हैं 1 meter cube में तो सोचे पूरे conductor में क्या होते होंगे तो लक्ष कुरूर होगे तो इतने electron की electron move करते हैं अब जब यह move करते हैं यह free electrons हैं अंदर atom होंगे इसके conductor के जो पड़े होंगे जिसमें plus charge है जब यह move करने की कोशिश करते हैं तो atom इनको attract करने की कोशिश करते हैं कि positive charge चाहेगा की electron उसके अंदर आ जाए पर क्योंकि इनको electric field मिला हुआ है तो यह उसके अंदर जाके बैठते नहीं चलते रहते हैं लेकिन उसी तरीके से behavior है जैसे CD है Staircase है Ball आपने केरी Ball कानेट इनकोर करते है नीचे गिरते हुए तेज चलते है पस CD को टकर मारते ही उसकी speed थवड़ी energy loss हो जाता है वो फिर चल पड़ती है नीचे फिर loss हो जाता है वो फिर चल पड़ती है फिर loss हो जाता है तो इसी तरीके से atom के अंदर से cross करते उसको resistance offer होती ऐसे बोल सकते है उसके flow में रुकावट है smoothly flow नहीं कर पा रहा और वो collide करता हुआ जाता है इन atoms के साथ तो atom के साथ जब collision होती है तो उसका smooth flow नहीं रह पाता हम बोलते हैं वायर में resistance बहुत साथ है तो resistance होने का reason collisions है तो अब यह depend करता है किसी भी material में कितने atoms है, उनकी spacing कितनी है उनमें कितने free electrons है जब वो move करते हैं तो इसलिए बोला जाता है कि हर wire की resistance different है क्या atom हो का structure होगा किसी को मालूम नहीं है different wire का different है but resistance होने का reason क्या reason बता रहा हूँ resistance होने का reason collisions है जितनी जादा टक्कर होती जाएगी electrons की आपस में भी हो जाती है और mainly तो atom के साथ होती जाती है उतनी जादा बोला जाता है उसमें resistance आता है और जब उसकी टक्कर होती है उसकी अच्छी वली kinetic energy खराब हो जाती है वो खराब नहीं होती है वो convert हो जाती है इनी form of heat और आप देखते हैं जब current ट्रेवल करता है तो बहुत देर के बाद तार्क गरम हो जाती है कजबा तो सड़ भी जाती है इतनी heat generate हो जाती है तो wires गरम हो जाती है heating effect होने का reason is collisions तो resistance ऐसा नहीं है कि एक wire है, smooth flow है तो टेड़ी मेड़ी हो जाती है यह resistance का symbol जरूर है बट इसका मतलब यह नहीं है कि वो रास्ता टेड़ा मेड़ा हो गया जो electron के flow को रोकेगी और जितनी ज्यादा टक्रे होंगी उतनी ज्यादा इसकी resistance बढ़ जाएगी point clear clear यहां तक तो resistance होने का reason बता दिया अब क्योंकि हमने battery apply कर दी electron चल पड़े एक तरफ problem यह कि electron चल पड़ा उसकी टक्कर कब दूसरे पार्टिकल के साथ हो जाएए किसी को पता नहीं है क्या पता जल्दी हो जाए क्या पता लेट हो जाए कोई electron जादा time ले रहे next collision के लिए और कोई कम ले रहे अब होगा क्या electron जब move करता है तो मालनो थोड़ी देर के बाद मालनो T1 time के बाद उसकी velocity initial u थी acceleration a है T1 time के बाद T1 वो time है जब उसकी तक्कर हो जाती है अब हर किसी की तक्कर सेम टाइम पे हो ज़रूरी नहीं है एक electron चला उसके रास्ते में atom पहले आ गया उसकी तक्कर पहले हो गई किसी की लेट हो गई किसी की पहले हो गई जब तक उसकी तक्कर जब उसकी तक्कर जब वो चलता है और उसकी collision हो जाती है उस दौरान उसका time taken T1 है फिर वो दौरा चल पड़ेगा वोई CD की तरह बाल गिरती है एक CD से दूसरी CD में पर दौरा चल पड़ती है तो एक तक्कर का मतलब जब एक CD से दूसरी CD में गिरना तो एक कोलीजिन का मतलब कि उसमें V1 velocity acquired की जब उसकी तक्कर हो जाती है तो second जो electron होगा वो U plus A into U1 है U2 plus A into T2 क्योंकि हर का तक्कर होने का time different है हम प्रेडिक्ट रोना कर सकते इकने लग्को क्रोड electrons है सबका same नहीं होगा तो सबकी move करने की velocity भी different होगी इसलिए हर कोई electron सेम velocity से move नहीं करता हर कोई electron different velocity से move करता है लेकिन हम 10 की power 28 electron का हिसाब तो नहीं जख सकते कि किसकी velocity क्या होगी मेरे को क्या मालूम तो इतने सारे मास के साथ हम क्या करते हैं average ले ले लेते हैं हम क्या करने वाले हैं जो भी electron move करेंगे हम finally उन सब का क्या कर देंगे average ले ले लेंगे और हम यह मानेंगे कि सब इलेक्ट्रों एक ही velocity के साथ move करते हैं हम इस deep concept में नहीं जाएंगे कि हर की velocity सच में different होती है velocity reality में different होती है पर हम इतनी minute calculation कर नहीं पाएंगे तो इसकी जगा हम यह मानते हैं कि सब की velocity almost same होती है तो electron जब हम battery को on करते हैं तो average velocity को क्या बोलते है drift velocity और drift इसके है क्योंकि opposite to the electric field motion में आ जाते है electron तो वो drift करते है point समझ में आ रहा है आ तक तो drift velocity एक average velocity है सब ही electrons की velocity निकालो और उनका average निकाल दो उसकी drift velocity कहलाएगी तो जितनी calculations होती है हमारे physics में वो drift के साथ होती है क्योंकि individual velocity को हम निकालने ही पाएंगे cut out इसमे clear है यह तक तो अब हम expression निकालने चाहरे है drift velocity का तो drift velocity का expression के लिए आपको booklet refer करना पड़ेगा यह NCRT का proof है तो please आप booklet को open कर सकते हो